आज हम समझने की कोशिश करेंगे कि Suzlon Energy को लेकर क्या वो अपडेट निकल के सामने आ रही हैं जो एक इन्वेस्टर को पता होनी चाहिए, क्योंकि इन अपडेट से कंपनी के स्टॉक प्राइस में बड़े बदलाव हमें देखने को मिलेंगे। तो ये वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव रहने वाली है और यहाँ पर हम यही समझेंगे कि अभी क्या हलचल कंपनी के पास हमें देखने को मिल रही है, क्या वो बड़े ऑर्डर्स हैं जिसकी वजह से कंपनी में फिर से हमें ग्रोथ देखने को मिलेगी और दावा किया जा रहा है कि स्टॉक एक सौ चार रुपये को हिट कर सकता है। लेकिन एक बार थोड़ा सा इस पर नज़र डाल लेते हैं कि अभी इन्वेस्टर ट्रेडर कर क्या रहे हैं। मैं nse के ऊपर हूँ, मैंने Suzlon Energy लिमिटेड खोला हुआ है और ये है ट्रेड इन्फॉर्मेशन जो क्लियरली दिखाती है कि अभी जो सेल क्वांटिटी है वो एक करोड़ चार लाख के आसपास है। यानी कि जो इन्वेस्टर ऑलरेडी इस कंपनी में इन्वेस्टेड हैं, जिन्होंने पैसा लगा रखा है, अब उन्होंने मन बना लिया है कि भाई एक करोड़ चार लाख स्टॉक्स को सेल कर दिया जाए। अब ये कितने इन्वेस्टर्स हैं जो इस तरह का काम कर रहे हैं ये तो नहीं कह सकते, लेकिन क्वांटिटी हमें मिल गई है कि एक करोड़ चार लाख स्टॉक्स को सेल किया जा रहा है आज के दिन। और ऐसा नहीं कि खरीद नहीं रहे लोग, खरीदने वाले भी हैं। पचपन लाख स्टॉक्स को आज खरीदा जा रहा है, लेकिन ओवरऑल जो परसेंटेज निकल के आ रहा है सामने वो सेलिंग का ज़्यादा है। बट गाइज ये जो न्यूज़ है ये इस पैटर्न को चेंज कर सकती है, बायर्स को एक्टिव कर सकती है और सेलर्स को डिक्रीज़ कर सकती है, या फिर जो भी इन्वेस्टर सेल करने का मन बना रहे हैं वो होल्ड करके रखने की सोच सकते हैं। तो समझते हैं कि भाई ये न्यूज़ क्या है, अपडेट क्या है। फिलहाल अभी तो सिनेरियो यही कहता है। एक बार हम वॉल्यूम को देख लेते हैं, उसके बाद सीधा टू द पॉइंट की बात करेंगे। वॉल्यूम आप देखिए, कल पंद्रह करोड़ का ट्रेड हुआ था, आज छः करोड़ के आसपास का वॉल्यूम है और मार्केट को क्लोज होने में लगभग एक या डेढ़ घंटा बचा हुआ है। हम कह सकते हैं कि भाई कल जितना रिकॉर्ड आज कंपनी ब्रेकआउट नहीं कर पाएगी। बट अभी हाल ही में एक बड़ी अपडेट आई है, इसका जो इम्पैक्ट है मुझे ऐसा लगता है कि पॉजिटिव ही होगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको अपडेट दिखा देता हूं ताकि आप खुद भी एक अनुमान लगा सकें कि भाई इसका इम्पैक्ट कब तक रहेगा और कितना पॉजिटिव रहेगा। बिजनेस स्टैंडर्ड ने 10 अक्टूबर 2024 को एक आर्टिकल पब्लिश किया, यानी कि आज के दिन ही एक बड़ा आर्टिकल पब्लिश किया है और इस आर्टिकल में हमें देखने को मिलता है Suzlon Energy ने हाल ही में जेएसपी ग्रीन विड वन, जो कि जिंदल Renewable Energy की ही एक सहायक कंपनी है, यानी कि एक सब्सिडरी है, से 400 मेगावाट का एक बड़ा ठेका हासिल किया है। और ये जो प्रोजेक्ट है स्टील प्रोडक्शन को कार्बन फ्री बनाने के लिए किया गया है। ऐसा भी बोला जा रहा है कि भाई ये भारत का सबसे लार्जेस्ट कॉमर्शियल और इंडस्ट्रियल विंड एनर्जी प्रोजेक्ट है, जो कि बहुत ही पॉजिटिव इम्पैक्ट क्रिएट कर सकता है। एक बार हम थोड़ी सी की इंफॉर्मेशन ले लेते हैं इस प्रोजेक्ट की।
सबसे बड़ी की इन्फॉर्मेशन हमें पता होना चाहिए इंस्टॉलेशन। Suzlon ने बोला है कि वो लगभग 127 विंड टरबाइन जनरेटर्स को इंस्टॉल करने जा रहा है, जिसमें से प्रत्येक की जो क्षमता होगी लगभग 3.15 मेगावाट की होने वाली है। यह हाइब्रिड लैक्टिक टर्बुलर टावर का प्रयोग करेगा और यह कर्नाटक के कोप्पल क्षेत्र में स्थापित किया जाएगा। आप समझते हैं कि भाई बेसिकली जो ऊर्जा है उसका उपयोग कैसे होगा और किस तरह से इसका यूज़ में लिया जाएगा। जो भी बिजली उत्पन्न होगी वह छत्तीसगढ़ और उड़ीसा में स्टील प्लांट में कैपिटिव कंजप्शन के लिए इस्तेमाल की जाएगी। इससे इन संयंत्रों की जो संचाल क्षमता है उसको बढ़ाया जाएगा और भारत के रिन्यूएबल एनर्जी लक्ष्य के साथ मेल भी रखाई, रखी जाएगा। मतलब कि भारत का जो टारगेट है कि भाई हमें इस पॉइंट तक पहुंचना है, वहाँ पर भी हमें एक पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी। अब ये जो ऑर्डर कंपनी के हाथ में मिला है, जो कंपनी ने हाल ही में नया ऑर्डर बुक किया है, इस ऑर्डर के चलते हुए हम ये एक बात कह सकते हैं कि भाई Suzlon Energy का कुल ऑर्डर बुक लगभग 5.4 गीगावाट तक चला गया है। अब गाइज ये अच्छी खबर है, बिल्कुल हमें नज़र आती है कि भाई Suzlon Energy को ऑर्डर इतनी स्पीड से मिल रहे हैं, इतने धड़ाके से मिल रहे हैं, जो कि कंपनी को पॉजिटिव होने से रोक नहीं पाएंगे। अब बात करते हैं कि बेसिकली जिंदल रिन्यूएबल का क्या टारगेट है, और यहाँ पर जिंदल रिन्यूएबल के जो चेयरमैन हैं यानी कि भारत सक्सेना, उनका क्या कहना है, इस पर हम थोड़ा डिस्कशन करते हैं। जिंदल रिन्यूएबल के जो चेयरमैन भारत सक्सेना ने स्टील प्रोडक्शन में ग्रीन एनर्जी को शामिल करने के प्रति अपनी जो एक्सप्रेशन कम्युनिटी है उसमें साझा किया है। उनको बहुत खुशी है कि वो ग्रीन, अ, एनर्जी की तरफ, ग्रीन स्टील की तरफ बढ़ रही हैं। इनका तो एक ही लक्ष्य है कि भाई दो हज़ार सैंतालीस यानी 2047 तक नेट जीरो कार्बन इमिशन होना चाहिए। और अभी हाल ही में यानी वर्तमान 2024 में वो लगभग 3 गीगावाट की रिन्यूएबल एनर्जी प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रहे हैं। उनका तो सीधा कहना है कि भाई 2030 तक मैं इसको 12 गीगावाट तक ले जाने की फिराक में हूँ, यानी कि ये मेरा टारगेट है। उन्होंने बोला है कि इसके लिए हमारी कंपनी एनर्जी स्टोरेज और हाइड्रोजन प्रोडक्शन को भी शामिल करेगी, जिससे कि हमारी एनर्जी कैपेसिटी और भी बढ़ सके। नाउ गाइस अब बात करते हैं Suzlon के जो सीईओ यानी कि जेपी चालसानी का क्या कहना है। जेपी चालसानी ने भी बड़े वादे किए हैं, वो भी चलिए सुन लेते हैं। जेपी चालसानी का सीधा कहना है कि भाई स्टील सेक्टर का अगर कार्बन फ्री हो जाता है, यानी पूरा स्टील सेक्टर कार्बन फ्री हो जाता है, तो रिन्यूएबल एनर्जी के जो लक्ष्य हैं उनको प्राप्त करने के लिए बहुत ही हमें ईजी अचीवमेंट हासिल होगी। हम आसानी से जो लक्ष्य हैं उनको प्राप्त कर सकते हैं।
और उन्होंने ये भी विश्वास दिलाया है कि ये जो साझेदारी हम कर रहे हैं जिंदल के साथ, इससे हमारे उद्योग में अच्छी तेज़ी आएगी, हमारा ऑपरेशन बहुत ही ज़्यादा बढ़ेगा और हम एक सस्टेनेबल की तरफ बढ़ेंगे, हमारा बिजनेस और हमारा काम भी एक सस्टेनेबल बढ़ने वाला है। तो ऐसा हमें इस न्यूज़ आर्टिकल में देखने को मिला है। ओवरऑल एक बात बहुत क्लियर नज़र आ रही है कि Suzlon Energy के इस ऑर्डर से हमें कंपनी का पोटेंशियल नज़र आता है। हमें नज़र आता है कि भाई कंपनी ने वाकई में अच्छी ग्रोथ और अच्छे आर्टिकल्स के साथ, अच्छी न्यूज़ के साथ ये चीज़ क्लियर की है कि भाई Suzlon Energy अभी रुकने वाला नहीं है। अब यहाँ पर थोड़ा और समझते हैं कंपनी को और जानने की कोशिश करते हैं कि कंपनी के फंडामेंटल्स क्या कहते हैं। आपको बताना चाहूँगा कि Suzlon Energy का जो पाइट्रोसिक स्कोर है अभी एवरेज है, यानी कंपनी फाइनेंशियली बहुत अच्छी नहीं हुई है, बट हाँ अभी एवरेज कंडीशन पे आ गई है। पहले तो कंपनी फाइनेंशियली काफ़ी ज़्यादा वीक हुआ करती थी। अब अगर हम कंपनी की स्ट्रेंथ की बात करें, आज कंपनी में अच्छी खासी स्ट्रेंथ है। ऐसी ऐसी बातें हैं जो इन्वेस्टर को इन्वेस्ट करने पे मजबूर करती हैं। पहली बात तो यही है कि भाई कंपनी कर्ज फ्री है, किसी भी तरह का कोई कर्ज अब कंपनी पे बचा नहीं है और बचा कुचा कर्ज भी कंपनी रिड्यूस करती ही जा रही है। अगर आप कंपनी के प्रॉफिट मार्जिन को देखेंगे वो भी क्वार्टर ऑन क्वार्टर बढ़ते ही जा रहे हैं। अर्निंग पर शेयर यानी कि एक शेयर के ऊपर कितनी अर्निंग आपको मिलेगी, ये भी कंपनी कंटिन्यूसली बढ़ा रही है। बुक वैल्यू हो, कंपनी के प्रमोटर्स हों या फिर कंपनी के प्रॉफिट्स हों, सब में हमें ग्रोथ देखने को मिल रही है और यही चीज़ कंपनी को एक मजबूत तरीके से टिका रही है। और जो न्यूज, नई न्यूज़ आ रही हैं उन न्यूज़ से भी हमें आइडिया लग रहा है कि भाई भविष्य कंपनी का ब्राइट रह सकता है। अगर हम थ्रेट की बात करें तो Suzlon Energy में तीन बड़े खतरे हैं जो आपको पता होने ही चाहिए, क्योंकि ये तो सब पॉजिटिव बातें हैं लेकिन नेगेटिव बातों को भी कंपनी की ध्यान में रखकर आपको चलना चाहिए। पहली जो सबसे नेगेटिव बात वो यही है कि सेवेंटी फाइव रुपीज़ पे जो आपको स्टॉक मिल रहा है ये बहुत महंगा है, यानी कि कंपनी का बिजनेस मॉडल, कंपनी की सेल, कंपनी का एसेट्स, इन सबको ध्यान में रखते हुए हम एक बात कह सकते हैं कि भाई कंपनी का स्टॉक महंगा है और भी सस्ता होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर हम कंपनी की वैल्यूएशन, कंपनी की जो न्यूज़ आ रही हैं उनको कैलकुलेट नहीं कर रहे, क्योंकि न्यूज़ कंपनी के स्टॉक प्राइस में बदलाव लाती हैं और इन बदलाव से ही हम कह सकते हैं कि स्टॉक में हलचल होती है, जिसकी वजह से इन्वेस्टर्स को एक संकेत मिलता है कि स्टॉक ऊपर जाएगा या फिर नीचे। ऊपर से सब कुछ अच्छा होने के बावजूद भी एक खतरा हमेशा बना रहता है कि जो प्रमोटर्स हैं क्यों अगर सब कुछ अच्छा है तो स्टॉक के शेयर प्राइस को सेल आउट करते हैं, क्यों प्रमोटर डिक्रीज़ होते जा रहे हैं, और ये तीसरा या दूसरा खतरा बहुत बड़ा है।
जो कि कहीं ना कहीं इन्वेस्टर्स को सोचने पे मजबूर करता है। और मुझे लगता है कि एज अ इन्वेस्टर आपको इसके ऊपर भी ध्यान देना चाहिए कि क्यों Suzlon Energy के प्रमोटर्स डिक्रीज़ हो रहे हैं, क्यों वो हर क्वार्टरली कुछ परसेंट डिक्रीज़ हो जाते हैं। आप देख सकते हैं पहले प्रमोटर 13.28% थे, अब 13.26% हो गए हैं। जो लेटेस्ट शेयर होल्डिंग पैटर्न आएगा अगर उसमें प्रमोटर्स डिक्रीज़ होते हैं तो ये अच्छा संकेत बिल्कुल भी नहीं है। तो गाइज़ ऐसी ही अपडेट्स और न्यूज़ के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। एक बात बहुत क्लियर नज़र आ रही है, कंक्लूज़न अगर हम इस कंपनी का निकालें और इस न्यूज़ का निकालें तो एक बात बहुत क्लियर नज़र आ रही है कि कंपनी लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा स्टॉक साबित हो रहा है, क्योंकि कंपनी की जो न्यूज़ हमें अभी देखने को मिल रही है इन सब का इम्पैक्ट हमें आने वाले एक दो साल में ही देखने को मिलेगा। ऊपर से कंपनी का बिजनेस मॉडल ऐसा है कि भविष्य जैसे जैसे आगे बढ़ेगा, ये प्रेजेंट जैसे जैसे आगे बढ़ेगा और जिस तरह से ग्रोथ होगी एक रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर में, तो Suzlon Energy की ग्रोथ होना तय है। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हम एक बात कह सकते हैं कि भाई Suzlon Energy का भविष्य ब्राइट है, बिजनेस मॉडल को लेकर चलें या फिर आज की न्यूज़ को लेकर चलें। लेकिन अभी की जो सिचुएशन है वो थोड़ी सी डगमगा जाती है जब हम कंपनी के इम्पोर्टेंट रेशोज़ को देखते हैं, जब हम कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखते हैं, ऊपर से जब हम कंपनी के शेयर प्राइस को देखते हैं जो कि 75 का है, क्योंकि ये जो 75 रुपीज़ में स्टॉक मिल रहा है ये थोड़ा सा ओवर प्राइस है। पीई आप देख सकते हैं 110 तक पहुंच गया है। ऐसा बोला जाता है कि भाई पीई 40 से नीचे हो तभी अच्छा होता है, लेकिन यहाँ पर तो 110 है। तो इसी से आइडिया लग जाता है कि कंपनी वैल्यूएशन में महंगी हो गई है, कंपनी आ, के जो प्रमोटर्स हैं वो बेच रहे हैं स्टॉक्स को। इन दो चीज़ों से ये कंपनी थोड़ी नेगेटिव नज़र आती है। बाकी कंपनी के बिजनेस मॉडल की बात करें या कंपनी की जो latest news है उनकी पॉजिटिविटी की बात करें तो हमें संकेत अच्छे ही नज़र आते हैं। अब आपका क्या विचार है, आप क्या मानते हैं इस कंपनी के बारे में, कमेंट करके ज़रूर बताइए। बाकी गाइस किसी भी तरह का कोई बाय सेल होल्ड रिकमेंडेशन नहीं है, ना ही आपको कोई फाइनेंशियल एडवाइस है। ये वीडियो टोटली न्यूज़ और अपडेट के पर्पज से बनाई गई है। तो गाइस मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care and good bye.